हेलो बच्चों वेलकम फुजी के क्लासेज्स आज कि इस वीडियो में हम लोग एक बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन करने वाले हैं यह क्वेश्चन आपके जैई एडवांस में पूछा गया है और लिनेर एक क्वेश्चन का क्वेश्चन है कोई बच्चा कर टेंथ इस वाल किया गया है ठीक है क्या है कि एक वैलू है थ्री रूट टू और भी की वैलू वन बाई 5 पावर वन बाई 6 रूट 6 कह रहा कि एक्स और वाई रियल नंबर से हैं एंड त्री एक्स प्लस टू आइकल टू लाग 18 पावर 5 बाई 4 बेस ए हैंड टू एक्स माइनस वा अब देखो एक वैलू गिवन है थ्री रूट टू तो मैं एक काम करता हूं मैं ए स्कॉयर निकाल लेता हूं ए स्कॉयर निकालने से क्या होगा आपको आगे क्वेस्चन में पता सल जाएगा ए स्कॉयर करोगे तो हो जाएगा थ्री स्कॉयर करोगे नाइन हो गया और पावर 6 करूँगा, बी का अगर पावर 6 करूँगा, तभी ये 1 by 6 कैंसल होगा, ठीक है ना, तो मैं B पावर 6 करूँगा, तो 1 by 5 पावर 1 by 6 and root 6 है, and whole power क्या हो जाएगा, 6 हो जाएगा, ये 6 और 1 by 6 का मतलब होता है, 6 पावर 1 by 2, root का मतलब क्या होता है, पावर 1 by 2 होता है, तो मैं लिख देता हूँ, 6 पावर 1 by 2, and whole power 6 है, तो इस पावर का क्या होगा, multiply हो जाएगा, and 2, 3 is a 6, तो यहाँ से आगया, 1 by 5 into, 6 पावर 3 है, तो 6 का 3 बार multiply करोगे, 216 आएगा, और जब इनका आपस में multiply करोगे, तो आएगा, 1080, ठीक है, अब मैं एक काम करता हूँ, बी पावर 6 की value है, 1 by 1080, तो क्या 1 by 1080 की value निकाल सकता हूँ, बिल्कुल निकाल सकता हूँ, अगर यह नीचे इसको उपर कर दोगे, तो यहाँ पर पावर positive and negative हो जाएगा, मतलब, अगर मैं b power minus 6 की value निकालू, तो मुझे मिलेगा 1080, कुछ नहीं किया वहिया, इसको उल्टा कर दिया, तो पावर इसका positive and negative हो जाएगा, ठीक ना, अब आते हैं question पर, लिका है 3x plus 2y equal to log base a, देखो यहाँ पर 18 है, a square की value 18 मिली है, तो क्या मैं 18 की जगा पर a square लिख सकता हूँ, बिल्कुल लिख सकता हूँ, तो लिख देता हूँ, a square, and whole power कितना है, 5 by 4, लिख दो, इसको थोड़ा आगे शालब कर लेते हैं, जोको power का आपसे multiply हो जाएगा, तो हो जाएगा, log base a, a power 2 into 5 by 4, cancel कर दो, थोड़ा सा और आगे करता हूँ इसको, तो हो जाएगा, log a, and a power 5 by 2, ठीक है न, logarithm की एक basic property होती है, कि अगर कहीं पर log m power n लिखा है, तो power जो होता है, वो आगे आ जाता है, या n log m हो जाता है, ठीक है न, तो इसको आप consider करो m, और यह हो जाएगा n, तो n आपका आगे आ जाएगा, तो हो जाएगा, 5 by 2, log a, base a, और log की एक basic property और होती है, कि अगर x, base x है, अगर number और base दोनों same है, तो वहाँ पर value होती है, 1, तो यहाँ पर देखो, log a, base a, number और base दोनों same है, तो इसकी value हो जाएगी, 1, यानि आपके पास क्योल बचेगा, 5 by 2, यानि कि 3x plus 2y की value आपको कितनी मिल गई, 5 by 2, अब दूसरा equation देखते है, लिखा है, 2x minus y equal to, log b, 1080 की value आपने निकाला है, कितना मिला, b power minus 6, तो यह हो गया, b power minus 6, लेकिन यह root के अंदर था, तो power 1 by 2 हो जाएगा, क्यों root का मतलब क्या होता है, power 1 by 2, powers का आपके मिल्टिप्लाई कर दोगे, तो हो जाएगा log b, b power minus 6 into 1 by 2, 2 से cancel करोगे, तो यहाँ पर आएगा 3, यानिकि यह हो गया log b, b power minus 3, अगेन, log m power यह लगा दो, तो यह m हो गया, यह n हो गया, तो n आगया आगया, तो हो गया minus 3, log b, base b, अगेन देखो, नंबर और base दोनों सेम है, तो इसकी value 1 हो जाएगी, तो केवल आपके पास बच्चे का कितना, minus 3, ठीक है न, अब एक बार लिख लेते हैं, now, 3x plus 2y equal to, 5 by 2 मिल गया है, and 2x minus y equal to, मिल गया है, minus 3, अब अगर किसी बच्चे को linear equation solve करना नहीं आता है, तो भई, यह वो मैत छोड़ दे, क्योंकि जेए advance में अगर ऐसा question पूछा गया है, तो भई, आपको linear equation solve करना आना चाहिए, अब इसको solve कर लेना है, और आपको बताना कितना है, 4x plus 5y की value, तो कर लेते हैं, देखो, एक काम करते हैं, मैं इस वाले equation में 2 का multiply कर देता हूँ, आइसा करने से क्या होगा, आइसा करने से ये equation कुछ इस तरह हो जाएगा, ये हो जाएगा 6x, ये हो जाएगा 4y, और जब 2 का multiply करोगे, ये 2, इस 2 से cancel हो जाएगा, क्यों 5 आएगा यहाँ पूल, second equation को कुछ नहीं करना, as it is, लिख देना है, 2x minus y equal to minus 3, और अभी क्या करना है, अभी दोनों को separate कर दो, minus कर दो, यहाँ minus करोगे, यहाँ minus करोगे, यहाँ minus करोगे, यह minus करोगे, तो यह minus minus हो जाएगा, plus, 6 minus 2 कितना आएगा, 4x, 4 plus 1 कितना आजाएगा, 5y, और यह minus minus हो गया, 5 plus 3 कितना हो गया, 8, यह आपका आगया answer, यानि कि 4x plus 5y कि वैलू कितनी आएगी, 8 आएगी, ठीक न, तो question बहुत ही simple था, बहुत ही simple था, बच्चे को दो चीज़ें मालूम होनी चाहिए, लोगरिदम की question मालूम होना चाहिए, और थोड़ी चीज question के अंदर, थोड़ा सापको दिमाग यह लगाना, कि यह a square क्यों निकाला, b power 6 क्यों निकाला, तो b power 6 इसली निकाला, क्योंकि यहाँ पर मैं चाह रहा था, कि 1 by 6 जो power में यह cancel हो जाए, और square इसली निकाला, ताकि root हट जाए, औ कुल मिला के बाद इतना था, कि यहाँ पर 18 था, यहाँ पर 080 था, base जो दिया है, मैं question को base के form में convert कर रहा था, मतलब यहाँ पर A दिया था, तो number में भी A आना चाहिए, यहाँ पर B दिया था, तो number में भी क्या आना चाहिए, बी आना चाहिए, तभी तो log जाएगा, तभी अगर हम मेहनत कर रहे हैं, तो आपकी भी जिमेदारी बनती है, कि आप सपोर्ट करें, थैंक्यू, मिलते हैं नेस्ट वीडियो में, जैन्द,